तो हाँ इस सवाल में कहा गया है कि particle को हम ऊपर फेकते हैं from a point A on the ground, from point A on the ground, it takes T1 time to reach a point B, it still continues to move up, if it takes further time T to reach the ground from B, then height of point B from the ground क्या होगी, देखें, ground ये माल लेते हैं और इसको ऊपर फेक देते हैं, और T1 time में क्या हुआ, T1 time में एक certain height H पे पहुँच गया है, T1 time में, अभी और उपर जाता है और और नीचे आता है, अब इसे पूरा चलने में जो time लगता है, अब वो क्या लगता है, T2 लगता है, देखें, मोशन को reverse करके भी सोच सकते हैं, मोशन को reverse करके सोचिए, और फिर उसे इधर से फेक दी इसका मतलब T1, T2 दोनो time पे ही, दोनो time पे भी यह same height H पे रहता है, दोनो time पे ही यह same height H पे रहता है, तो मैं कह सकता हूँ कि H equals to Qt minus half gt square, जिसके मोशन को perfectly define करती है, इसके दो roots क्या होंगे, वो क्या होंगे T1 and, और यहां पर quality equations की, आप कुछ property लगाईए, sum of roots, multiplication of roots, then you will see D आपका एक बहुत ही आसान सा option बनेगा, वैसे इस standard result कई लोगों याद भी रहता है, ठीक है, but remember बहुत ध्यान से रखी, और एक बात और, इन दोनों का sum, इसका time of flight भी होता है, यह भी हमें ध्यान रखना चाहिए, इसके जो दो roots आएंगे, उनका जो sum होता है, वो time of flight with that, right?